हेलो फ्रेंड्स कैसे हो बढ़िया आप देख रहे हैं उन्जे फ्रीद कोर्ट हम मेरी भुवा के पास गये थे डैडी जी की भुवा के पास भी गये थे उनकी डैथ होगी है उन्हें और फूफट जी की भी और भुवा की भी डैडी की भुवा और फूफट की डैथ होगी थ तो हम अफसोस करने के लिए वहां गए थे और मैंने सुचा दोस्तों कि जे फ्रीद कोट जो हमारे फ्रीद कोट शहर है बहुत बड़ा और जे पंजाब का सबसे बड़ा मेडिकल हमारे फ्रीद कोट शहर में ही है मींज हमारे सब मेडिकलों में बड़ा मेडिकल है जो वो फ्रीद कोट में ही है हॉस्पिटल है वो सब फ्रीद कोट में है और यह देख रहे हैं आप फ्रीद कोट शहर हम फ्रीद कोट शहर में पहुंच चुके हैं मैंने सोचा दोस्तों कि क्योंना मैं आपको दिखा दूँ आपको बढ़िया लगेगा कि मैंने अपने दोस्तों को जी सब दिखाया हैं अब हम बठिंडा रोड के उपर आ चुके हैं स्रीद कोर से हमें बठिंडा जाएंगे और बठिंडा से हम मांसा जाएंगे दोस्तों हिंडा का रूड इंजुआए कर सकते हो बठिंडा के थर्मल प्लांट जो है वो दिखाई दे रहे हैं आप देख ले मैं दूर से दिखाने की कोशिश कर रहे हूं हम बठिंडा शहर में पहुंच चुकी है आप जिन लोगों ने बठिंडा नहीं देखा वो बठिंडा देख ले इस वीडियो में जे है तर्मल प्लांट दोस्तों बठिंडा के बहुत ही मशूर फेमस और जे पानी का जगाड मेंट लगाया हुए है शाहिद बिजली पैदा की जाती है जहां देख रहे हूं आप तर्मल प्लांट देखो फोर बने हुए है कितने बड़े बड़े है दूर से दिखाई दे बठिंडा शहर के सान है दोस्तों मैंने सोचा कियो ना आपको दिखाऊ हूं अब हम मांसा रोड पे रुके हैं एक दुकान पे जूस पीने के लिए गन्यका जूस जहां पे नर्सरी भी है दोस्तों जे देख सकते हो आप राजपल नर्सरी है जहां पे भी सभी परकार के प बहुत कम था कि मैं नार्षरी के अंदर जा सब और अब रवुक करता हैं लेकिन अप जहीं से देख ले दोस्तों मैं यूं कर कर दिखा रही हूं जो बहुत बड़े-bड़े प्लांटर है गमले बहुत बड़े-बड़े दोस्तों जिन में ये प्लांट लगे हुए है और म मांसा कुछ ही दूर रह गया है दोस्तों हम कुछ ही टाइम में पहुंच जाएंगे और देखो भाई की दुखान गुनाई है पतानी जी क्या है उसकी और दोस्तों बाई दोस्तों आपको कैसा लगा शियर करने को